Friends welcome back to my channel easy knitting में आपका फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान सा डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को हम अपने किसी भी प्रोजेक्ट में, स्टॉल में, शॉल में, बेबी कार्डिगन में, लेडीज़ स्वेटर में, जेंट्स स्वेटर में, टॉप में, किसी में भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर है और बनाने में बहुत ही ईजी है ये वाला डिज़ाइन। सीधी तरफ़ से शुरू होगा, दो फंदों का और दो सिलाइयों का डिज़ाइन है, बहुत ही सुंदर है। तो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और चलिए शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमने दो से गुणा होने वाले फंदे डालने हैं। और फ्रेंड सॉरी, बीच में कोई आवाज़ आ रही है, पीछे से कोई कुछ बजा के जा रहा है तो उसके लिए सॉरी। दो से गुणा होने वाले फंदे डालने हैं हमने, दो दो के जोड़, और सीधी सिलाई, पहली सिलाई सीधी तरफ़ से होगी। ये देखिए, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ किया। मैंने यहाँ पे सोलह फंदे डाले हैं आपको दिखाने के लिए। ये जो दो फंदे हैं इन दोनों को इस तरह से जाली डाल के एक साथ बुनेंगे। देखिए, छोड़ना नहीं है इनको। फिर से धागा अपनी तरफ़ घुमाएँगे और एक बार फिर से बुनेंगे। मीन्स कि यहाँ पे दो फंदों के हमारे चार फंदे बन गए, ठीक है। अब हमने यही पूरी सिलाई में रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ़ किया, दो फंदों को एक साथ बुना, धागा फिर से घुमाया और फिर से वैसे ही एक बार बुनेंगे। धागा अपनी तरफ़ किया, दो फंदों को एक साथ बुना, धागा फिर से घुमाएँगे बिना छोड़े फंदों को, दोनों फंदों को एक बार फिर से बुनेंगे। तो फ्रेंड्स पूरी सिलाई में हमने यही रिपीट करते जाना है। धागा घुमाना नहीं भूलेंगे, नहीं तो हमारा जो फंदा है वो कम पड़ जाएगा, डिजाइन ख़राब हो जाएगा। ये देखिए, इसी तरह से एक बार फिर से घुमाएंगे तो दो फंदों को, दो फंदों के चार बना देंगे। ये देखिए, एक बार बुना, दो बन गए, एक बार फिर से धागा घुमा के एक बार फिर से बुना, तो हमारे पास चार फंदे हो गए। देखिए इस तरह से एक बार बुना, ये दूसरी बार, और एज का फंदा सीधा बना लेंगे। ये तो हो गई हमारी फर्स्ट रो सीधी तरफ से। अब देखिए दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये दो फंदे, दो दो फंदों के जोड़ दिखेंगे हमें। दो फंदे एक साथ, दो फंदे एक साथ। इसी तरह से हमने उल्टी रो को बनाते जाना है। हमारे फंदे पूरे हो जाएँगे यहाँ पे और डिज़ाइन भी कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए, दो फंदों को एक साथ बुना, दो फंदों को एक साथ बुना। जोड़ में दिखेंगे हमें फंदे, जो फंदा जैसे दिखेगा उनको हमने वैसे ही बनाना है। दो दो के जोड़ में फंदे बनाने हैं उल्टी तरफ़ से। यही दो सिलाइयाँ हमने रिपीट करनी है फ्रेंड्स। बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न बनेगा। ये देखिए, इस तरह से हमारा पैटर्न बन के आएगा। यहाँ पे ओवर हो गया, दो ही सिलाइयों का है फ्रेंड्स। एक बार फिर से दिखा देती हूँ। पहली सिलाई हमने इस तरह से बनानी है, एच का फंदा बुन के धागा अपनी तरफ़ करेंगे। ये दोनों फंदों को एक साथ बुना हमने, छोड़ेंगे नहीं, फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक बार फिर से जाली डाल के फिर से बुनेंगे, फिर जाके छोड़ेंगे। देखिए इस तरह से दो फंदों को एक साथ बुना, फिर से धागा अपनी तरफ़ करके एक बार फिर से बुनेंगे। ये तो हमारी सीधी रो हो गई रिपीट। अब उल्टी तरफ़ से एक बार फिर से देख लीजिए, आपको एक दूसरी बार फिर से बता रही हूँ। ये देखिए, दो फंदे एक साथ, दो फंदे एक साथ। देखिए आपको दिख ही रहे हैं फंदे दो दो के जोड़ में, दो फंदे एक साथ, दो फंदे एक साथ। इस तरह से दोनों सिलाइयों में हमने इसी तरह से बनाना है। है ना कितना इजी डिज़ाइन है फ्रेंड्स, लेकिन बनके ये बहुत ही सुंदर आएगा। और इस डिज़ाइन को फ्रेंड्स यकीन मानिए कोई भी बना सकता है, जिसको बुनाई बिल्कुल भी नहीं आती है वो भी इसको बना सकते हैं इजीली। तो मैं आपको बताती हूँ, ये देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं दो सिलाइयों को रिपीट करके हमारा पैटर्न इतना सुंदर बन के आएगा। देखिए, और बनाने में बहुत ही आसान है, जितना देखने में सुंदर है उतना ही बनाने में आसान है। देखिए इस तरह से है। और ये उल्टी तरफ से देखिए, उल्टी तरफ से भी बहुत ही सुंदर बन के आया है फ्रेंड्स। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। और फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि नीटिंग वाली वीडियो में कितना टाइम लगता है डिज़ाइन बनाने के लिए, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।